हलो फ्रेंड मैं आपका दोस्त आपका वैलकम करता हूँ अपने गार्णिंग वो यूटूब चैनल पे उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे अच्छे कामों में बिजी होंगे आज दोस्तो हम किचन के टमाटर से हम प्लांट उगाना सिखेंगे कैसे हम किचन से टमाटर से हम अपने प्लांट पैयार करें तो दोस्तो ये हमारे पास एक टमाटर है आज हम इसी से ही कुछ प्लांट उगाएंगे तो दोस्तो इसको हमको cut कर लेना है और टमाटर आपको जब भी लेना है तो पका हुआ टमाटर लेना है तो इसको cut कर लेते हैं तो देखिए इसमें दोस्तो ये जो आपको seed दिख रहा है इसी को हम आज grow करेंगे तो दोस्तों ये देखिए मेरे पास potting mix है तो दोस्तों इसमें मैंने garden soil और पर्मी कमपोश मिलाया है और दोस्तों ये देखिए ये हमारे जो seed हैं इनको हम लगाएंगे इसमें तो दोस्तों आप भी ऐसा कर सकते हैं अगर इसकी seedling का time देखा जाए तो या तो आप मार्च के समय करें या फिर जुलाई में तो हम इसमें अपने सारे जो seed हैं ये निकाल लेते हैं ये देखिए इसमें काफी ज़्यादा seed है जो भी हमारे plant ग्रू होएंगे उनको हम रख लेंगे दोस्तो ये सबसे असान तरीका है टमाटर के seed से plant उगाने का अगर दोस्तो मार्केट में जाएं तो टमाटर के seed का packet काफी महँगा मिलेगा हमें इसलिए हम सस्ते में आज हम अपने रसोई से टमाटर दोस्तो ये देखिए हमने इन में से जितने seed थे सारे हमने इसमें निकाल लिये हैं अब दोस्तो हमको इसको अच्छे से मिलाना है ताकि हमारे जब भी plant निकलेंगे तो वो फैले हुए निकलें तो हम इसको अच्छे से मिला देते हैं ताकि एक एक जो seed है वो हमारा अलग अलग रहे तो दोस्तो इसको लगाने के बाद में हमारे को इसको ऐसी जगे रखना है जहां पूरे दिन की सनलाइट ना मिले तो देखिए दोस्तो अब हम इसमें वाटरिंग कर देंगे और इसको ऐसी जगे रखेंगे जहां एक घंटे के लिए धूप मिले तो हम इसमें पानी डाल देते हैं पस हमको हलका हलका पानी रखना है इसमें ज्यादा हमें भरना नहीं है क्योंकि इसमें मैंने जो नीचे होल होता है जहां से पानी ड्रेन आउट हो जाए वो नहीं है इसलिए इसमें कम पानी रखेंगे तो वीडियो में बने रहें दोस्तो इसका रिजल्ट भी आपको इसी वीडियो में मिलेगा आप वीडियो में बने रहें आठ दिन बाद दोस्तो अब हमारे प्लांट जो है वो निकलना शुरू हो गए है ये देखिए ने ने हमारे प्लांट जो हमने टमाटर के सीड लगाए थे ये निकलना शुरू हो गए है तो दोस्तो रिजल्ट तो हमें सही मिल रहा है पर आगे देखना है हमें रिजल्ट कितना अच्छा मिलता है तो लास्ट तक इस वीडियो में आप दोस्तो बने रहिए देखिए साइद ये छोटे छोटे जो आप देख रहे हैं ये हमारे सीड के बीज हैं देखिए अब ये निकल रहे हैं तो दोस्तों इसका रिजल्ट देखते हैं और तीन चार दिन बाद वीडियो में बने रहिए तेरा दिन बाद दोस्तों अब हमारे जो हमने टमाटर के सीड लगाए थे उनके प्लांट देखिए आप काफी बड़े बड़े हो गए हैं और काफी घने हो गए रात में दोस्तों बारिस हुई थी बहुत तेज तो हमारे कुछ जो इसमें पोदे हैं वो हमारे डेमिज हो गए हैं पर कोई बात नहीं ये हमारे फिरी के ही सीड थे तो दोस्तों बीडियो में बने रहिए फिर देखते हैं आगे का रिजल्ट दोस्तो आज हमारे टमाटर की सीडलिंग को 18 दिन हो गया है अब ये ट्रांस प्लांटिंग के काविल हो चुके है अब हम इनको अलग अलग जगे पे लगा लेंगे और दोस्तो वीडियो कम्पलीट करने का भी समय आ गया है तो दोस्तो अब हम इसको धीरे धीरे इसमें से आसानी से हम अपने प्लांट निकाल लेंगे किसी भी चीज से ये देखिए दोस्तो हमको ये काम बहुत ही अराम से करना है जिससे इसकी रूट जो है वो डेमिज ना हो नहीं तो हमारे प्लांट है वो चल नहीं पाएंगे देखें इनमें जड़ें आ गई हैं बहुत अच्छे से दोस्तो ये देखिए इसमें हमको एक हॉल कर लेना है किसी भी चीज से दोस्तो ये देखिए जो ये आप बेग देख हैं जब हम नरसरी से प्लांट लाते हैं तो उन्हें हमें फैकना नहीं है ये हमारे काम आ जाते हैं कहीं ना कहीं तो मैं अपने जो टमाटर के पोधे हैं वो इसी में ही लगाऊंगा तो देखिए दोस्तो हमने लगा दिया है दोस्तो अभी मेरे पे जगे बहुत कम हैं मैं देखूंगा तो और भी किसी गमले में मैं ये टमाटर के पोधे लगाऊंगा फिलाल के लिए मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूं कि हम अपने टमाटर के पोधे को कैसे हमें ट्रांस प्लांट करना है तो दोस्तो हम इनी में अपने जो बेग हैं इनी में हम अपने य कुछ लाने है उसके बाद मैं ये अपने टमाटर के पोधे दूसरे में ट्रांस्पारंट करूंगा तो दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों और मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिए फिर मिलेंगे ने